Hello everyone, welcome to genique education. आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। हम लोग इस transportation, transportation engineering subject cover कर रहे हैं और सेकंड चैप्टर की शुरुआत हो चुकी है। एक लेक्चर बहुत ही शानदार हो चुका है। अगर आपने किसी वजह से स्किप कर दिया तो उसको ज़रूर से ज़रूर कवर कर लीजिए, क्योंकि बेसिक चीज़ें आपको, आपके लिए बहुत ज़रूरी है। बेसिक अगर छूट गया तो आगे की चीज़ों में प्रॉब्लम होगी। और जो ने, जिस बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं रोज़ ये बात कहता हूँ क्योंकि इस चैनल पे आपको हर Civil engineering का हर सब्जेक्ट इस पर मिलने वाला है, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो बहुत ही अच्छे से सब कुछ होने वाला है। तो बस आपको कॉपी पेन लेकर के बैठना है। लाइक कर दीजिए सेशन को और जल्दी से जल्दी शेयर कर दीजिए उसको चारों तरफ व्हाट्सएप टेलीग्राम ग्रुप्स में, ठीक है, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग मिले और आए और इस लेक्चर को पूरा का पूरा अच्छे से देखें, समझें और अपने तैयारी में इसको यूज़ कर सकें। ओके, तो फिर चलते हैं हम लोग सेकंड चैप्टर में, जो आपका फर्स्ट टॉप, जो फर्स्ट लेक्चर हुआ है, काफ़ी सारी चीज़ें उसमें हो चुकी हैं। कैम्बर से रिलेटेड टॉपिक चल रहा था, तो कैम्बर में ही आगे हम लोग बात करने वाले हैं कैम्बर टेबल की। कैम्बर टेबल में हमें देखना है कि किन किन जगहों पे जहाँ पे ज़्यादा रेनफॉल होती है, ज़्यादा बारिश होती है और कम बारिश होती है, उन जगहों पे कितना कैम्बर हम एटलीस्ट प्रोवाइड करते हैं, तो उसी को हमें देखना है। आप लोग कॉपी पेन लेकर के बैठ जाइए और नोट करते रहिए। यही यही चीज़ें एग्जाम में एक एक पॉइंट बन करके आ जाता है और क्वेश्चन एक नंबर का बन जाता है। SSC je में डायरेक्ट ये चीज़ें आती हैं। तो कैम्बर टेबल आपका है, इसमें आपका है <clears throat> कि तो यहाँ पे रहेगा आपका type of, type of road, type of road, और उसके बाद फिर heavy rainfall, heavy rainfall area, और दूसरा होगा आपका लेस रेनफॉल एरिया। ओके, और यहाँ पे हो जाएगा कैम्बर। तो देखिए इसमें आपका क्या है कि कौन-कौन सी रोड में किस तरह का कितना मतलब कि आपको कैम्बर प्रोवाइड करना है, ठीक है। और ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि यही आपका लगभग हर साल डायरेक्ट क्वेश्चन के रूप में आ जाता है, तो अच्छे से इसको नोट कर लीजिएगा। फर्स्ट जैसे अगर हम बात करें सीसी पेमेंट की, किसकी? सीसी पेमेंट यानी सीमेंट कंक्रीट पेमेंट की। तो अगर हैवी रेनफॉल वाला एरिया है और वहाँ पे हमने सीसी पेमेंट दिया है तो कैम्बर हमें एटलीस्ट देना पड़ेगा 2%, और अगर लेस रेनफॉल एरिया है तो कैम्बर हमें देना पड़ेगा 1.7%। ओके, और उसके बाद फिर अगर बात करते हैं बिटुमिनस रोड की। बिटुमिनस, इसी को हम लोग एक और नाम से जानते हैं जिसको हम बोलते हैं ब्लैक टॉप रोड। क्या बोलते हैं? Black top road. Bituminous road जो है ये आपका होता है, इसमें कैम्बर हम प्रोवाइड करते हैं 2.5% और लेस रेनफॉल एरिया है तो 2%। ओके, फिर इसके बाद फिर आपका होता है सीसी पेमेंट, बिटुमिनस पेमेंट के बाद W B M, W B M road. W B M road में 3% आपका होता है हैवी रेनफॉल में और 2.5% आपका लेस रेनफॉल में। ओके, और लास्ट आपका होता है earth road. Earth road, earth road में आप प्रोवाइड करते हैं हैवी रेनफॉल एरिया में 4% कैम्बर प्रोवाइड करते हैं और यहाँ पे आप प्रोवाइड करते हो 3%। ओके, तो ये है आपका कैम्बर टेबल जिसमें वेरियस प्लेसेस, मतलब कि डिफरेंट रोड, डिफरेंट टाइप के रोड में अलग-अलग जगहों पे कितना हम, अ, कैम्बर प्रोवाइड करते हैं हैवी रेनफॉल एरिया या लेस रेनफॉल एरिया में, वो चीज़ यहाँ पे लिखी गई है। कभी-कभी एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे बिटुमिनस रोड है और हैवी, हैवी रेनफॉल एरिया है, यानी कि हैवी रेनफॉल एरिया और बिटुमिनस रोड है, तो कितना कैम्बर हम प्रोवाइड करें वो यहाँ पे आपको ऐसे ही क्वेश्चन में ऑप्शन दिया होगा 2.5%, 2%, 3%, 4%। तो आपको ये चीज़ याद रहेगा तो अपने आप तुरंत आप 5 सेकंड में टिक करके आगे बढ़ जाओगे और आपका टाइम पूरा पूरा बच जाएगा किसी और क्वेश्चन के लिए। ओके, क्योंकि SSC je की अगर बात करें तो दो, दो घंटे में 200 क्वेश्चन, जिसमें 100 टेक्निकल, 50 नॉन टेक्निकल रीजनिंग के मतलब और 50 जीएस क्वेश्चन के क्वेश्चन आते हैं। तो ये जो रीजनिंग वगैरह होते हैं, कभी-कभी अगर आपने प्रैक्टिस बहुत अच्छे से नहीं की है या कोई क्वेश्चन सरल सा क्वेश्चन फंस गया तो कभी-कभी एक होता है ना कि आप लोग उसे जूझने लगते हो, ठीक है, कितना भी समझाया बुझाया गया हो तो वहां पे जो टाइम फिर 2 मिनट लग जाता है 1 मिनट के बजाय, वो यहीं से टाइम बचाया हुआ टाइम वहां पे आप लगा सकते हो और आप 1-2 नंबर और ले आ सकते हो। ठीक है, आगे आपको परीक्षा की स्ट्रेटजी भी बताएंगे तो उसके लिए भी दिक्कत नहीं है, आप लोग टेंशन बिल्कुल मत लीजिए, बस बने रहिए हमारे साथ। ओके, तो ये हो गया आपका कैम्बर टेबल। फिर नेक्स्ट टॉपिक की अगर बात करें तो अब हम लोग पढ़ने वाले हैं विड्थ ऑफ फॉर्मेशन। क्या है आपका विड्थ ऑफ पेवमेंट या विड्थ ऑफ पेवमेंट की बात करते हैं। ठीक है, विड्थ ऑफ पेवमेंट यहाँ पे हम लोग लिखते हैं विड्थ ऑफ पेवमेंट, यानी कि जो आपका पेवमेंट है उसकी विड्थ कितनी रखनी है, width of pavement, width of pavement. और इसको एक और नाम से जानते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं कैरिएज, कैरिएज वे, कैरिएज वे।
ओके, देखिए विड्थ ऑफ पेवमेंट का मतलब ये है कि ऐसा मतलब कि रोड का वो पार्ट जिस पे आपके व्हीकल्स गुजरते हैं, व्हीकल जिस पे चलते हैं, ठीक है। और फॉर्मेशन विड्थ की अगर बात करें तो टोटल एरिया जिस पे, ठीक है, जो आपका रोड से रिलेटेड एरियाज होते हैं जिसमें हम रोड के अलावा बाकी चीजें भी बनाते हैं, शोल्डर है, फिर उसके बगल बाउंड्री पिलर तक, जो आपको मैंने स्टार्टिंग के लेक्चर्स में मैंने बताया था, तो वो चीजें होती हैं। तो यहाँ पे अगर हम लोग विड्थ ऑफ पेवमेंट की बात करें तो अगर हम लोग देखते हैं कि सिंगल लेन रोड के लिए, ठीक है, सिंगल लेन अगर रोड है, सिंगल लेन रोड है तो ठीक है, पेवमेंट की विड्थ होती है, यहाँ लिख देते हैं, यहाँ लिख देते हैं आपका, यहाँ पे पेन चेंज कर देते हैं, लिख देते हैं टाइप ऑफ लेन या नंबर ऑफ लेन लिख देते हैं यहाँ पे, कोई बात नहीं, इसको मिटा देते हैं और यहाँ पे लिख देते हैं नंबर ऑफ लेन और यहाँ पे लिख देते हैं विड्थ ऑफ पेवमेंट। देखिए अगर सिंगल लेन है, ठीक है, सिंगल लेन रोड है, तो जो विड्थ होगी वो आपकी होगी 3.75 मीटर। और कभी-कभी एग्जाम में जैसे 3.75 नहीं दिया रहता, 3.8 दिया रहता है, तो वो भी सही है, आप उसे भी टिक करके आ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कभी-कभी इसको हम डायरेक्ट राउंड फिगर में करने के लिए 3.8 कर देते हैं, 3.75 नहीं करते हैं, ठीक है। तो और अगर डबल लेन है, double lane, double lane without, without curve, okay, तो ये जो विड्थ हो जाएगी वो हो जाएगी आपकी 7 मीटर। और डबल लेन विथ कर्व में क्या होगा, डबल लेन विथ कर्व में आपका ये होगा 7.5 metre, okay. Single lane, double lane, फिर उसके बाद फिर आपका अगर इंटरमीडिएट लेन की बात करें, क्या है, इंटरमीडिएट लेन, इंटरमीडिएट लेन, तो इसका जो विड्थ होता है वो होता है 5.5 मीटर। और अगर मल्टी लेन रोड है, या जैसे हम बोलते हैं ना कि 4 लेन रोड, रोड है, 6 लेन रोड है, 8 लेन रोड है, तो मल्टी लेन के लिए क्या होता है आपका, मल्टी लेन रोड के लिए क्या होता है आपका 3.5 मीटर पर लेन होता है, ठीक है। यानी कि एक लेन के लिए जो विड्थ होगी वो 3.5 मीटर होगा। तो ये होता है विड्थ ऑफ पेवमेंट, या इसी को हम लोग बोलते हैं कैरिएज वे।
सिंगल लेन के लिए कितना हो? 3.75 मीटर। ये भी क्वेश्चन कभी कभी एग्जाम में आ जाता है। इसमें देखो जो भी चीजें आपको बता रही है ये क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं सारे, ठीक है। Double lane without curve 7 metre, ठीक है। अब देखो बहुत से लोगों को कंफ्यूजन होता है कि डबल लेन विथ और विदाउट क्या होता है, मीडियन नहीं होता है या डिवाइडर होता है, लेकिन डिवाइडर नहीं, ये डबल लेन विदाउट या विद कर्व होता है, ठीक है। आगे आपको कर्व के बारे में बताएंगे। तो कर्व के बिना है तो 7 मीटर विड्थ हो गया, कर्व के साथ है तो 7.5 मीटर, इंटरमीडिएट लेन है तो 5.5 मीटर और मल्टी लेन है तो 3.5 मीटर पर लेन, ठीक है। अब देखिए ये तो हो गया आपका विड्थ ऑफ पेवमेंट। आपका विड्थ ऑफ व्हीकल कितना होता है या उसके विड्थ, लेंथ और उसकी हाइट के बारे में अगर बात करें तो यहाँ पे लिखते हैं हम लोग, यहाँ पे लिखते हैं width of, width of vehicles, width of vehicle. देखो व्हीकल की अगर बात करें तो according to IRC, according to IRC क्या बताया गया है कि जो मैक्सिमम विड्थ होनी चाहिए व्हीकल की, according to IRC maximum width of, maximum width of vehicle क्या होगा? मैक्सिमम विड्थ ऑफ व्हीकल होता है 2.44 मीटर, 2.44 मीटर, ठीक है। अगर जैसे, ठीक है, ये तो हो गया आपका मैक्सिमम विड्थ व्हीकल की, और मैक्सिमम, मैक्सिमम लेंथ कितनी होगी? मैक्सिमम लेंथ होगी, मैक्सिमम लेंथ ऑफ व्हीकल होती है 10.60 मीटर, 10.60 मीटर। और maximum height, maximum height of vehicle की अगर बात करें तो ये होता है आपका थ्री पॉइंट, मैक्सिमम हाइट आपकी जो होती है वो होती है 3.7, ठीक है। मैक्सिमम हाइट आपका होता है 3.8 होता है, ठीक है, 3.8 होता है, ठीक है। ये आपका हो जाएगा 3.80 मीटर। और अगर ये डबल डेकर बस है, जैसे कुछ बस देखते हो आप लोग की ऊंचाई, उसमें डबल डेकर होता है, ऊपर भी लोग बैठते हैं और नीचे भी बैठते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका 4.72 मीटर फॉर, यहाँ पे लिख देते हैं ब्रैकेट में, for double decker bus, for double decker bus, okay. तो ये हो जाता है आपका मैक्सिमम विड्थ, लेंथ और हाइट। अगर देखो मीटर में कभी कभी चीजें क्लियर जैसे समझ में तो आ रहा है, पढ़ भी रखा है हमने बहुत कुछ कि थोड़ा बहुत, लेकिन फिट में हमारी आदत ज़्यादा हो गई फिट में चीज़ों को समझने की। तो अगर हम देखें तो मैक्सिमम ये कितना बन रहा है, मैक्सिमम ये बनता है लगभग ये 8 फीट के आसपास में बन रहा है, कितना, 8 फीट के अप्रॉक्स में बन रहा है, ठीक है।
और ये 10.60 मीटर की अगर बात करें तो लगभग ये 35 फीट के आसपास में बनता है। और 3.80 मीटर की बात करें तो ये लगभग आपका बनता है 11 फीट के आसपास, सॉरी 12 फीट के आसपास, 12 या 12.5 फीट के आसपास। और उसी तरह 4.72 को भी आप चेंज कर सकते हो, ठीक है। एक मीटर में कितने फीट होते हैं यहाँ लिख देते हैं, कभी-कभी ये भी आपके काम का रहता है, ठीक है। एक मीटर में 3.28 फीट होता है, ठीक है। नहीं याद हो तो याद कर लेना, बेसिक चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका क्या, विड्थ ऑफ व्हीकल। अब देखो ये जो हमने अभी बताया था सिंगल लेन 3.75 मीटर, तो अगर कहीं पे सिंगल लेन रोड बनी है, ठीक है, तो अब व्हीकल की विड्थ हमने मैक्सिमम कितना रख दिया किसी भी व्हीकल के लिए 2.44 मीटर। तो हमारे पास जैसे अगल बगल से बाइक गुजर रही है, साइकिल गुजर रही है, तो उनके लिए तब भी जगह बच जाएगी, ठीक है। और अगर सामने से कोई गाड़ी आ जा रही, मान लो अभी चलो दिखाते हैं हम लोग ये एक्चुअल में ये क्या है, ठीक है। देखिए विड्थ ऑफ पेमेंट बात करें, अगर ये सिंगल लेन रोड है, ठीक है, सिंगल लेन है, तो यहाँ पे क्या है कि जैसे 2.44 मीटर का आपका व्हीकल हो गया, ठीक है, तो उसके बगल 0.65 मीटर इधर और 0.65 मीटर इधर, दोनों तरफ जगह बचती है, ठीक है। तो और अगर सामने से कोई व्हीकल आ गया, मान लेते हैं ये सीधे आगे जा रहा है, तो थोड़ा सा ये क्या करता है, एक टायर इसका सड़क से थोड़ा नीचे आ जाता है, ठीक है, और दूसरा गाड़ी दोनों वो भी सड़क से एक टायर उसका नीचे आ जाएगा, एक तरफ का हिस्सा, और दोनों फिर आपस में क्रॉस कर जाएंगे और फिर से दोनों अपने सड़क पे आ जाते हैं। ये होता है सिंगल लेन रोड में, ठीक है। और बाइक और साइकिल के लिए तब भी यहाँ पे जगह बचती है, ओके। और अगर डबल लेन रोड है, ठीक है, डबल लेन रोड है, टू लेन रोड है, तो कोई दिक्कत ही नहीं है, एक गाड़ी इधर से जा रही है, एक गाड़ी इधर से वापस आ रही है, ठीक है, ये सामने की तरफ जा रही है और ये आपकी तरफ आ रही है, और दोनों का व्हीकल का विड्थ जो है मैक्सिमम जो भी है मैंने लिख दिया, तो उसके बाद भी दोनों के बीच में एक मीटर की जगह बच रही है, तो किसी, किसी क्लैशिंग का प्रॉब्लम नहीं है। और किनारों पे 0.56 मीटर का गैप है, 0.56 मीटर यानी कि लगभग हम कह सकते हैं कि लगभग दो फीट का गैप थोड़ा बहुत निकल जा रहा है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी गाड़ियां चलने में या उस रोड पे किसी को भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। तो ये हो गया आपका क्या, विड्थ ऑफ पेवमेंट और व्हीकल का जो कॉम्बिनेशन था, यहाँ से आपने डायग्राम के थ्रू अच्छे से समझ लिया, ओके। अब इसके बाद फिर ये तो हो गया आपका विड्थ ऑफ कैम्बर टेबल हो गया, width of pavement, width of vehicle. अब इसके बाद अगर देखें तो इसके बाद हम लोग बात करते हैं कर्व की। किसकी? कर्व की। अभी जो मैंने आपको बताया था ना कर्व, तो उसी की बात करते हैं, ठीक है। देखो कर्व क्या होता है कि कर्व जो होता है, ठीक है, ये रोड के किनारों पे प्रोवाइड किया जाता है। कहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है? रोड के किनारों पे प्रोवाइड किया जाता है, जिससे क्या होता है कि गाड़ियाँ जो है वो फुटपाथ पे ना चढ़ जाए, ठीक है। या जैसे कोई गाड़ी है तो बहुत किनारे आते आते ऐसा ना हो कि फुटपाथ पे आ जाए या साइकिल ट्रैक या कुछ भी बना तो उस पे ना चढ़ जाए, ठीक है। आदमी जो फुटपाथ पे चल रहा है वो सिक्योर फील करे, या जो भी और जैसे गाड़ियाँ हैं वो रोड पे ही रहें, बहुत ज़्यादा इधर दाएँ बाएँ जाने की कोशिश ना करें, ठीक है। डिवाइडर दिया जाता है ताकि गाड़ी जो है, कोई भी व्हीकल है, अपनी लेन को क्रॉस करके दूसरी लेन में ना जाए, ठीक है। और कर्व देने से फायदा ये होता है कि फुटपाथ पे जो लोग चल रहे हैं उनको सेफ्टी मिल जाती है, ठीक है। तो कर्व का क्या हम लोग लिख सकते हैं कि it is a boundary between, क्या लिख सकते हैं, it is a boundary, boundary between pavement, pavement and shoulder, ठीक है। यानी कि शोल्डर और जो पेवमेंट के बीच की जगह है वो एक तरह से कह सकते हैं कर्व, क्योंकि उसी में तो हम लोग चलते हैं, ठीक है। और जैसे पेवमेंट और शोल्डर भी बोल सकते हैं, या फिर इसको हम मीडियन वगैरह भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका कर्व। अब देखो कर्व जो होता है इस कई टाइप के होते हैं, तो यहाँ पे हम लोग लिखते हैं type of, type of curve, type of curve. Curve आपके कई टाइप के होते हैं, ठीक है। फर्स्ट आपका है सबसे, ठीक है, लो और, लो और माउंटेबल, लो और mountable type curve, लो और माउंटेबल टाइप कर्व, या इसी को एक और नाम से जानते हैं low pedestrian, low pedestrian traffic, low pedestrian traffic, ठीक है। देखिए फर्स्ट आपका है लो और माउंटेबल टाइप कर्व। अब देखिए लो और माउंटेबल टाइप कर्व में क्या होता है, कुछ इस तरह से, चलो रोड को ही बनाते हैं, ठीक है। देखिए क्या होता है आपका, कुछ इस तरह से होता है और इस तरह से कुछ आपका ये कर्व बना रहता है। यहाँ पे इसको लिख देते हैं, क्या है ये, कर्व स्टोन, कर्व स्टोन। और ये जो बना है हिस्सा, ठीक है, यही है आपका क्या, फुटपाथ, क्या है, फुटपाथ, ठीक है। और यहाँ पे आपकी रहती है रोड, ठीक है। इसको बनाने का पर्पज ये मतलब रोड आगे तक है, तो ये है आपकी क्या, रोड। और यहाँ से ठीक है, ये जो ऊंचाई होती है ये कितना है आपका? टेन सेंटीमीटर। टेन सेंटीमीटर मतलब कि आपका एक तरह से कह सकते हैं चार इंच, ठीक है। तो ये होता है आपका लो और माउंटेबल टाइप का, यानी कि लो पेडेस्ट्रियन ट्रैफिक जहाँ पे, जहाँ पे लो पेडेस्ट्रियन का मतलब पैदल चलने वाले लोग जहाँ पे कम हैं, तो वहाँ पे हम इस तरह का कर्व प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। हाइट इसकी ध्यान रखिएगा, ठीक है। और ये आपका यहाँ पे इसको भी लिख देते हैं, क्या है ये? पेवमेंट है, पेवमेंट, ठीक है। तो ये हो गया आपका फर्स्ट क्या, लो और माउंटेबल टाइप कर्व। सेकंड आपका अगर देखें, ठीक है, सेकंड जो है आपका मीडियम, ठीक है, मीडियम ट्रैफिक या medium pedestrian, medium pedestrian traffic curve, या इसी को हम लिख सकते हैं सेमी बैरियर। क्या लिखेंगे? Semi barrier type curve, semi barrier type curve. देखिए मीडियम पेडेस्ट्रियन मतलब कि न ज़्यादा न कम, न बहुत ज़्यादा लोग चलने वाले हैं न बहुत कम लोग, एक आम एक नॉर्मल रेशियो है, तो वहाँ पे हम सेमी बैरियर टाइप का कर्व बनाते हैं। अब सेमी बैरियर टाइप का कर्व कैसे बनता है, फिर से हम लोग उसी तरह से बनाएँगे, ठीक है। देखिए <clears throat> यहाँ पे इस तरह ये कैसे बनता है, देखिए ये जो होगा कुछ इस तरह से बनेगा, और ठीक है यहाँ पे आपका होगा रोड, ठीक है, और ये आपका क्या हो गया, देखिए ये होता है आपका यहाँ पे कर्व स्टोन, अगेन ये होगा आपका कर्व स्टोन, ठीक है। और यहाँ पे क्या है, फिर से वही चीज, क्या था ये, फुटपाथ, फुटपाथ, ओके। और ये जो स्लोप है ये कितना होगा, तो ये वन इस टू वन का स्लोप होता है। इसको हम पेन चेंज करके लिख देते हैं, ठीक है। ये जो स्लोप होता है ये वन इस टू वन का स्लोप होता है, ओके। और ये जो डिस्टेंस है, ठीक है, ये होता है आपका फिफ्टीन सेंटीमीटर, ठीक है। और अगेन से ये क्या है आपका पेवमेंट, क्या है, पेवमेंट, ठीक है। तो ये होता आपका क्या, मीडियम पेडेस्ट्रियन ट्रैफिक कर्व या सेमी बैरियर टाइप कर्व, ठीक है। तो इसमें कितना आ, हम देते हैं स्लोप वन इस टू वन का, और फिफ्टीन सेंटीमीटर का आपका क्या होता है डिस, मतलब कि हाइट होता है पेवमेंट से इसके कर्व के ऊपर तक, और इसके बगल ये फुटपाथ होता है, ठीक है। और थर्ड अगर चलें, ठीक है, थर्ड टाइप जो है, ठीक है, थर्ड यहाँ पे है आपका क्या, high, high pedestrian, high pedestrian traffic curve, high pedestrian traffic curve, या क्या बोल सकते हैं, हाई पेडेस्ट्रियन ट्रैफिक कर्व या हाई पेडेस्ट्रियन ट्रैफिक कर्व, या और क्या था दूसरा नाम, अगर वो सेमी बैरियर तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बैरियर कर्व। यानी कि एक तरह से बैरियर का क्या मतलब होता है, बाधा, ठीक है। अब देखिए एक बार फिर से इसको अच्छे से देख लीजिए, अगर ये लो है या लो पेडेस्ट्रियन, पेडेस्ट्रियन ट्रैफिक है या लो माउंटेबल है, ठीक है, तो अगर इमरजेंसी रही, ठीक है, तो हम इस पे चढ़ के इधर जा सकते हैं, ठीक है, जब दिखे कि इधर कोई नहीं आ रहा है जा रहा है, ठीक है, तो इन केस ऑफ इमरजेंसी, ऐसा नहीं कि आपको बस चले ही जाना है, मैं बस एक बात बता रहा हूँ, ठीक है। और इसमें क्या है कि आप चाह के भी नहीं जा सकते, लेकिन कुछ क्या होते हैं कि स्टंटबाज होते हैं, धुरंधर लड़के होते हैं, आप में से हम में से ही कोई ना कोई होता है जो इस पे भी गाड़ी लेकर के चला जाता है, ठीक है। और फिर इसलिए उन लोगों से बचने के लिए क्या बनाया गया, हाई पेडेस्ट्रियन ट्रैफिक या बैरियर कर्व। अब इसमें क्या है कि ऐसा बैरियर बना दिया ना कि आप चाह के भी जा ही नहीं सकते, और जाओगे भी तो गाड़ी खराब हो जाएगी, ठीक है। तो इसका ये किस तरह से बनता है देखते हैं यहाँ पे, ठीक है। देखिए, अरे ठीक है, ये आपका कुछ इस तरह से होता है, ठीक है। यहाँ पे आपका क्या होगा, ये यहाँ पे इस तरह से मिल जाता है, और देखिए यहाँ पे आपका ये बन गया क्या, पेवमेंट, पेवमेंट, ठीक है। और यहाँ से यहाँ तक का जो ये स्लोप है, कितना हम देंगे स्लोप, ठीक है, स्लोप आपका हो जाएगा वन इस टू फोर का। और ये जो आपका डिस, ये हाइट है, ठीक है, ये आपका हो जाएगा ट्वेंटी सेंटीमीटर, ठीक है। और ये अगेन से क्या है आपका फुटपाथ, क्या है फुटपाथ, और ये क्या है आपका कर्ब स्टोन, कर्ब स्टोन, ठीक है। तो ये है यहाँ पे हाई पेडेस्ट्रियन ट्रैफिक। अब इसमें क्या है कि गाड़ी चढ़ ही नहीं पाएगी, इतना ज्यादा स्लोप है गाड़ी चढ़ ही नहीं पाएगी, ठीक है। तो ये हो जाता है आपका क्या, हाई पेडेस्ट्रियन ट्रैफिक कर्व या बैरियर कर्व। और अगर बात करें, अगर हम लोग बात करें चौथे पार्ट टाइप की, जो आपका फोर्थ टाइप है, ठीक है, वो होता है आपका सबमर्ज्ड, सबमर्ज्ड कर्व। क्या है, सबमर्ज्ड कर्व, ठीक है। देखिए सबमर्ज्ड कर्व में क्या होता है कि आपके जो रोड होगी उसमें कर्व जो होगा वो रोड के अंदर ही होगा, ठीक है, कोई बीच में बैरियर नहीं होगा, बिल्कुल सा भी आपको दिखेगा ही नहीं कि यहाँ पे कर्व बना है। कर्व रोड से फुटपाथ के बीच में कोई बैरियर आपको दिखेगा ही नहीं, ठीक है। यहाँ पे आपका क्या होगा, जैसे देखिए कुछ इस तरह से आपका रोड होता है, ठीक है, ये रोड है आपका मान लीजिए, ठीक है। तो इसमें क्या है, देखिए देखिए कुछ इस तरह से आपका रोड है, कुछ इस तरह से आपका रोड है, और इधर क्या बना रहेगा दोनों तरफ, ये ये जो बना हुआ है यही आपका यहाँ पे क्या है, कर्व है, ठीक है। क्या है ये, कर्व, ठीक है। इसको यहाँ पे लिख देते हैं मिला करके, ये क्या है आपका कर्व, और ये क्या है आपका पेवमेंट, पेवमेंट, ठीक है। और यहाँ पे आपका क्या है, सबमर्ज, दोनों तरफ ये शोल्डर बनाया गया है, क्या है ये, शोल्डर, ठीक है। इधर भी शोल्डर और इधर भी शोल्डर। तो ये है सबमर्ज। सबमर्ज का मतलब होता है एक तरह से, अगर इसकी शुद्ध हिंदी देखें तो मतलब कि डूबा हुआ, यानी कि एक तरह से यहाँ अंदर, अंदर की तरफ। तो यहाँ पे रोड से रोड के लेवल में ही है आपका कर्व, ठीक है। तो इसलिए इसको हम बोल देते हैं क्या, सबमर्ज कर्व, ठीक है। तो ये हो जाता है आपका टाइप, फोर्थ टाइप ऑफ क्या, कर्व, ठीक है। यहाँ पे आपने क्या क्या देखा, कैम्बर टेबल, ठीक है, फिर width of pavement, width of vehicle, और डिटेल में आपने क्या देखा, कर्व, ठीक है। कर्व होता क्या है, क्यों होता है, ये आपने अच्छे से समझ लिया, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग जो टॉपिक डिस्कस करेंगे, ठीक है, वो होगा आपका फॉर्मेशन, विड्थ ऑफ फॉर्मेशन या फॉर्मेशन विड्थ कह सकते हैं, ठीक है। तो वो हम लोग डिस्कस करेंगे नेक्स्ट क्लास में। दो, दो क्लासेस जो भी ज्योमेट्रिक डिजाइन इस चैप्टर की हुई है, बहुत अच्छे से इसको आप लोग फिर से चाहे तो देख लेना, याद कर लेना। जितनी चीजें बता रहे हैं SSC je में आई हुई चीजें हैं, हर साल लगभग इस तरह की चीजें आती हैं। जैसे कैम्बर टेबल में जो चीजें बताई थी, ये लगभग हर साल हर शिफ्ट में एक आध क्वेश्चन आ ही जाता है, ठीक है। आपको परसेंटेज दिया रहेगा, आप चीजें पता रहने के बाद भी कंफ्यूज होते हो, ठीक है। तो इसीलिए मैं कहता हूँ जब भी आप पढ़ने बैठो तो फुल कंसंट्रेशन के साथ बैठो। पढ़ने से पहले दस पंद्रह मिनट पहले से ही पढ़ने के फॉर्म में आ जाओ, कि ये नहीं कि बस कॉपी उठाओ शुरू होगा, मन अभी तक कहीं पे जहाँ पहले थे उसी उसी चीज में लगा हुआ है। तो इससे क्या होगा कि जो शुरुआत की दस पंद्रह मिनट की पढ़ाई बीस मिनट करोगे वो उतना अच्छे से नहीं होगी, और जब शुरुआत में ही अच्छे से नहीं कर पाए तो आगे फिर दिक्कत होगी, ठीक है। और पढ़ने मन नहीं लगेगा और आधे घंटे एक घंटे में उठ करके बैठ जाओगे, फिर कुछ और काम करने लगोगे या मोबाइल चलाने लगोगे या घूमने टहलने चले जाओगे कहीं पे, ठीक है। तो यही प्रॉब्लम आती है। तो पढ़ने शुरू करने से पहले आप लोग दस पंद्रह मिनट रिवीजन किया करो, और लेक्चर खत्म होने के बाद दस पंद्रह मिनट तुरंत फिर से रिवीजन किया करो, जिससे जो भी चीज़ पढ़े हो माइंड में आपके तुरंत सेट हो जाए। तो मिलते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट क्लास में। आप लोग बस टेलीग्राम जो ग्रुप में जुड़ जाइए और जो भी डाउट कमेंट आ रहे हैं तो उसमें आप कमेंट करिए, उसमें आप पूछिए, ठीक है। वहाँ पे आपका तुरंत सब कुछ सॉल्व किया जाएगा। और यहाँ पे भी आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है, जो कोई प्रॉब्लम हो, और वहाँ पे आपको भी, वहाँ पे भी आपको सॉल्व कर दिया जाएगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करते रहिए और मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। Till then love you all, bye bye.